हेलो दोस्तों, ग्वालियर राजघराने की राजमाता स्वर्गीय माधवी राजे सिंधिया के निधन पर श्रद्धांजलि देने राजस्थान की डिप्टी सीएम दीया कुमारी भी पहुंची थीं। जयपुर राजघराने की दीया कुमारी का सिंधिया परिवार से पुराना नाता रहा है। जब वे यहां पहुंची तो उनको लेने खुद jyotiraditya scindia पहुंचे। इसके बाद दीया कुमारी जयविलास पैलेस में उस स्थान पर पहुंची जहां राजमाता स्वर्गीय माधवी राजे सिंधिया की बड़ी तस्वीर लगी थी। वहां जाकर उन्होंने जैसे ही फूल चढ़ाए वे भावुक हो गईं और उनको संभालने सिंधिया की मामी और पूर्व मंत्री माया सिंह के बेटे पीताम्बर सिंह आगे आए और उन्होंने अपने साथ पैलेस के दूसरे स्थानों पर लेकर गए। आपको बता दें कि राजस्थान के डिप्टी सीएम दीया कुमारी जयपुर राजघराने से आती है। राजघराने से होने की वजह से दीया कुमारी का संबंध सिंधिया परिवार से काफी साल पुराना है। jyotiraditya scindia और दीया कुमारी जब आपस में मिले तो दोनों राज परिवारों के पुराने संबंधों को भी उन्होंने याद किया। दोस्तों, आपको बता दें, राजमाता माधवी राजे सिंधिया करीब तीन महीने से दिल्ली ए आई I am S में भर्ती थी। वे कुछ दिनों से वेंटिलेटर पर थीं। उन्हें निमोनिया और सेप्सिस नामक बीमारी थी। उन्होंने नौ बजे के लगभग अंतिम सांस ली। वे करीब सत्तर साल की थीं। अंतिम समय में उनके पास उनका पूरा परिवार था। राजमाता माधवी राजे के निधन से ग्वालियर सहित पूरे देश में शोक की लहर है। साथ ही के सिंधिया परिवार के लोग और सिंधिया समर्थक शोक में डूबे हुए हैं।